चलिए अब बात करते हैं वृषभ राशि की। तो साल 2024, देखिएगा ये कुंडली है साल 2024 की। आपके चतुर्थ भाव में चंद्रमा महाराज विराजमान है जो कि बहुत अच्छे हैं। साथ ही साथ सप्तम भाव में सूर्य और बुध विराजमान है और दसम भाव के अंदर शनि यानी कर्म करियर के भाव में शनि सच योग बना रहे हैं। यानी वृषभ राशि को साल 2024 के अंदर तीन बड़े लाभ मिल सकते हैं। अब वो तीन बड़े लाभ साल 2024 में क्या मिलेंगे? पहला, परिवार संबंधी आपको बढ़िया लाभ मिलेगा, यानी कि या तो आप प्रॉपर्टी बना लेंगे, अपनी प्रॉपर्टी में शिफ्ट हो जाएंगे, या आपका परिवार पूरा हो जाएगा, परिवार में किसी का शादी विवाह संबंधी काम रुका हुआ है वो बन जाएगा। तो कुल मिला के पारिवारिक सुख साल 2024 में वृषभ राशि को मिलेगा। चाहे आपकी नाम की राशि वृषभ राशि हो या आपकी जन्म राशि वृषभ राशि हो, तो आपको साल 2024 में परिवार का सुख तो मिलने वाला है। दूसरा प्रभाव रहेगा स्टूडेंट के ऊपर, विद्यार्थियों के ऊपर। विद्यार्थियों का देखा जाए तो साल 2024 विद्या में खूब मन लगने वाला है, जोर शोर के आप विद्या करने वाले हैं और कहीं ना कहीं अच्छा एग्जाम क्रैक करने वाले हैं, अच्छे स्तर पे आप पहुंचने वाले हैं। विद्यार्थियों को साल 2024 सफलता देने वाला है। अगर 2024 का टोटल करेंगे तो शनि का साल है और, और आने वाला संवत भी में भी मंत्री शनि है, तो यानी कि शनि शनि होने से कहीं ना कहीं आपको लाभ मिलेगा। तीसरा रिजल्ट वृषभ राशि को देखा जाए तो करियर में होगा। करियर में आप बड़ा स्टेप लेने वाले हैं, यानी साल 2024 में या तो आप नौकरी चेंज करने वाले हैं या नौकरी छोड़कर कुछ लोग बिजनेस, कुछ लोग बिजनेस छोड़ के स्विच करेंगे नौकरी की ओर, कोई आ, एक बिजनेस को छोड़ के दूसरा बिजनेस खोलेगा, यानी कि करियर में स्विचिंग साल रहेगा। आप कुछ ना कुछ स्विच करने वाले हैं करियर के अंदर, और खासकर मार्च से लेकर और नवंबर के बीच में ये योग बनता है। अगर आप सरकारी नौकरी में तो भाई आपका स्थान परिवर्तन का योग भी नजर आ रहा है, और कहीं ना कहीं साल 2024 में विदेश से संबंधित कामों में आपको सफलता मिलेगी। विदेश में जाना चाहते हैं, विदेश से संबंधित यात्राएं आपकी साल 2024 में बन रही है। तो तीन बड़े काम वृषभ राशि के साल 2024 में वार्षिक कुंडली की कैलकुलेशन के अनुसार बन रहे हैं। चलिए अब डेट वाइज बात कर लेते हैं। यूट्यूब की हिस्ट्री में पहली बार हम लेके आए हैं कि साल 2024 को हमने छह डेटों में बांटा है। अब वो छह डेटों में वृषभ राशि को क्या रिजल्ट मिलेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। पहली डेट जो शुरू होती है 1 जनवरी 2024 से 20 फरवरी 2024 तक भाई आपके ऊपर वृषभ राशि के ऊपर शुक्र का प्रभाव रहेगा। तो शुक्र का प्रभाव रहेगा तो ये जो समय है आप बड़ा एंजॉयमेंट में बिताने वाले हैं, डेली पार्टी करने वाले हैं, खूब खर्चा करने वाले हैं, अपनी हेल्थ पे ध्यान नहीं देने वाले 20 फरवरी तक, जिस कारण से आपको हेल्थ की परेशानी आएगी, एंटी की प्रॉब्लम आएगी और कहीं ना कहीं माता पिता की बात नहीं मानेंगे, माता पिता को बिना बताए जाने वाले हैं, मनमानी करने वाले हैं 20 फरवरी तक। तो कहीं ना कहीं रिलेशन में भी मतभेद रहेंगे और उत्तेजना वाले कामों में आप धन खर्च करेंगे, इसलिए आपका फाइनेंस की स्थिति भी बिगड़ने वाली और बुरी आदतों में बढ़ावा लगने वाला है। यानी कुल मिला के ये जो शुक्र का अंतर रहेगा 20 फरवरी तक, ये आपके खर्चे बढ़ाने वाला है, आपके रिलेशन में वाद विवाद रहने वाले हैं, हेल्थ के आपको इश्यू रहने वाले हैं, तो थोड़ा सावधान रहें। उसके बाद आपकी डेट चेंज हो जाती है, यानी 21 फरवरी 2024 से लेकर 30 जुलाई 2024 तक आप पे सूर्य का प्रभाव रहेगा। यानी कि सूर्य आपके अष्टम भाव में बैठे हैं लेकिन अपने मित्र की राशि में बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं आप ऑफिस के किसी बड़े प्रोजेक्ट में बिजी रहने वाले हैं या प्रॉपर्टी से संबंधित किसी काम में आप बिजी रहने वाले हैं। पैतृक गांव की आपकी यात्रा होगी, परिवार के साथ में आपकी पानी की यात्रा, नदी समुद्र की यात्रा होगी। साथ ही साथ परिवार से और अपने पार्टनर से रिलेशन यहाँ से सुधर जाएगा, आपकी बुरी आदतों में भी अब सुधार आएगा। यानी सूर्य सब कुछ बदल देंगे। ये जो अंतर है जो 21 फरवरी से शुरू होगा और 30 जुलाई तक रहेगा, धान करियर के लिए बहुत ही अच्छा है। खूब ताबड़तोड़ आप मेहनत करने वाले हैं। जो आपने गलतियां साल के शुरुआत में कर दी है उस पर आपको पछतावा भी होगा और खूब मेहनत करने वाले और अपने अंदर चेंज लाने वाले हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो ये जो समय है इसमें पार्टनर का देखा जाए तो थोड़ा बहुत हेल्थ के इशू भी रहेंगे, यानी पार्टनर को हेल्थ के प्रॉब्लम भी रहने वाली है, लेकिन ये जो समय है धन करियर के लिए अच्छा रहेगा। इसके बाद जो तीसरी डेट है वो है 31 जुलाई 2024 से लेकर 30 सितंबर 2024 तक। यहाँ पर आपका तीसरा चक्र बदलता है, यानी यहाँ पर चंद्र महाराज आ जाते हैं। चंद्र महाराज वार्षिक कुंडली में आपके चतुर्थ भाव में बैठे हैं और चंद्रमा चतुर्थ भाव के स्वामी होते हैं, तो यहाँ पर परिवार में बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है, करियर में बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है, परिवार के सदस्यों का रुका हुआ काम बन सकता है। साथ ही साथ चंद्रमा तृतीय भाव और चतुर्थ भाव दोनों के स्वामी हैं, तो आपका स्थान परिवर्तन के योग भी 30 सितंबर तक बन रहे हैं। उसके बाद आपकी फिर साइकिल चक्र घूमता है और फिर आपका 28 अक्टूबर 2024 तक आप पे मंगल का प्रभाव आ जाता है। तो मंगल आपकी कुंडली में रोचक योग बना रहा है, तो कहीं ना कहीं ये जो समय है आपकी करियर में आप टॉप शिखर पे पहुंचेंगे, आपके काम की तारीफ होगी, आप रिकॉर्ड तौर सेल करेंगे, आपकी ज़बरदस्त सेल होगी, करियर में अच्छी वृद्धि होगी। साथ ही साथ कार्य में बड़ा प्रोजेक्ट आपको दिया जा सकता है, या फिर आप नौकरी छोड़ के या नौकरी को स्विच करके दूसरी नौकरी पे जाएंगे या अपना कोई नया काम शुरू करेंगे, यानी कि कार्य परिवर्तन का जबरदस्त योग आपका 30 सितंबर के बाद एक्टिव होता है। उसके बाद देखा जाए तो कहीं ना कहीं 24 नवंबर 2024 तक आपके ऊपर राहु का पीरियड रहेगा, जो कि पूरा नवंबर का महीना यानी 1 नवंबर से लेकर 24 नवंबर, ये जो 24 दिन है ये आपके लिए बड़े सरदर्द वाले रहेंगे। काम में आपके बिगन रहेगा, धनहानि आपको होगी, हर काम में आपकी अड़चने, मानसिक तनाव आपको झेलना पड़ेगा। यानी नवंबर का महीना आपके लिए अच्छा नहीं है। इस समय पे आपको कोई भी नया काम नहीं करना, नया निर्णय नहीं लेना। उसके बाद देखा जाए तो दिसंबर यानी 31 दिसंबर 2024 में पूरा दिसंबर का महीना गुरु का अंतर आपके ऊपर आ जाएगा, गुरु का प्रभाव आपके ऊपर आ जाएगा। अचानक आपकी यात्रा होगी, या तो आप तीर्थ यात्रा करने वाले हैं परिवार के साथ में, नदी पहाड़ों की आप यात्रा करेंगे। इसी समय पे धन का भी अच्छा लाभ होगा, करियर का भी आपको अच्छा लाभ होगा। तो कुल मिलाते मिला के जाता हुआ साल भी आपके लिए अच्छा रहेगा। सिर्फ देखा जाए तो आपके लिए जो सबसे खराब समय है वो दो हैं, यानी कि 20 फरवरी से पहले पहले थोड़ा सा आपका मन चंचल रहेगा, जिस वजह से आप अपना समय खुद जानबूझ के खराब कर रहे हैं। और नवंबर में 1 तारीख से 24 नवंबर का समय ये आपके लिए खराब है। बाकी पूरा साल आपके लिए अच्छा ग्रोथ वाला, अच्छा इनकम वाला रहने वाला है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।